जय हिंद दोस्तों। बहुत सारे लोगों ने कई बार सवाल किया कि क्या पिता के संपत्ति जो है, पिता अपने प्रॉपर्टी को किसी एक बेटे के नाम से कर सकता है या किसी एक बेटी के नाम से कर सकता है, किसी एक बच्चे के नाम से कर सकता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, किसी का दो बेटा है दो बेटी है, किसी का चार बेटा है दो बेटी है, या फिर एक बेटा है चार बेटी है, तो उसमें से किसी एक को अपने संपत्ति पूरा का पूरा उसको दे सकते हैं, उसके नाम कर सकते हैं। ऐसे सवाल एक नहीं कई कई सवाल आए। मैं बहुत दिनों से सोच रहा था कि इस पर प्रॉपर वीडियो बनाऊं, हालांकि इससे पहले भी कई वीडियो बना चुका हूं और आपने देखा होगा यूट्यूब पर भी बहुत सारा वीडियो इस पर मिल जाएंगे, लेकिन आज मैं पूरा विस्तार से बताना जा रहा हूं, पूरा लॉ के साथ बताने जा रहा हूं, इसलिए आप पूरा वीडियो जरूर देखेंगे। आप इसके बारे में अगर जानकारी भी रखते हैं तो भी आप पूरा वीडियो देखेंगे ताकि आपको प्रॉपर नॉलेज हो जाए, आप किसी को बता भी सके, किसी को समझा भी सके। तो पूरे वीडियो में आप बने रहेंगे। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को लाइक करेंगे। मन में कोई भी सवाल प्रश्न आएगा, आपको भी कुछ पूछना हो, जिस टॉपिक पर वीडियो चाहिए हो कमेंट बॉक्स में आप लिखेंगे, उस टॉपिक पर भी मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा। ये कॉमन सवाल है कि बहुत जगह होता है कि कोई बेटा काम करके कमा के पैसा अपना माँ बाप को नहीं देता है, या फिर माँ बाप के बात नहीं मानता है, या फिर बहुत सारे लड़के ऐसे होते हैं, लड़कियां ऐसे होते हैं जो लव मैरिज कर लेते हैं, कहीं शादी कर लेते हैं अपने मर्जी से, तो घर वाले नाराज हो जाते हैं। और उसमें क्या करते हैं पिता, पिता अक्सर कोशिश करते हैं बेदखल कर दो, अपने बाकी बच्चों के नाम से कर दो, या फिर किसी एक बच्चे के नाम से कर दो जो बहुत अच्छा है, मुझे देखता है, मेरा ख्याल रखता है। तो लॉ क्या कहता है बता दो कि देखिए संपत्ति दो प्रकार का होता है। पिता के पास जो संपत्ति होता है उसका दो प्रकार होता है, दो सोर्स से आया हुआ संपत्ति होता है। जैसे एक तो होता है पैतृक संपत्ति जिसे एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी कहते हैं, और दूसरा होता है खुद का अर्जित किया हुआ संपत्ति, मतलब खुद से कमा के जो खरीदा गया होता है वो संपत्ति, उनका सेल्फ जो प्रॉपर्टी कहते हैं वो होता है। अब देखिए दोनों में अंतर क्या है और दोनों में क्या कौन सा प्रॉपर्टी दिया जा सकता है, कौन सा प्रॉपर्टी नहीं दिया जा सकता है, ये जान लीजिए। तो होता क्या है कि एक तो होता है एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी जिसे पैतृक संपत्ति कहते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि आपके परदादा के नाम से प्रॉपर्टी है या फिर दादा के नाम से प्रॉपर्टी है और वो आपके पिता के हिस्से में आया हुआ है, मतलब पिता के नाम से मिला, आपके चाचा थे, पिताजी थे, तो होता है कि आपके दादा के नाम से प्रॉपर्टी आपके दादा ने खरीदा, बहुत प्रॉपर्टी है, और आपके पिताजी में चा, चाचा जी में वो बंटवारा होकर मिल गया। अब वो प्रॉपर्टी जो होता है उसको पैतृक संपत्ति कहते हैं, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी कहते हैं। मतलब कि वो प्रॉपर्टी आपके पिताजी किसी एक के नाम से नहीं कर सकते, भले ही उनके नाम से हो गया हो, मतलब दादाजी से मिला उनको प्रॉपर्टी, चाचा में बंटवारा होकर मिला, भले ही उस प्रॉपर्टी को उसने अपने नाम से करा लिया है, उनके नाम से आ गया वो प्रॉपर्टी, लिखित रूप से भी आ गया हुआ है, लेकिन उस प्रॉपर्टी में उनका अकेले का हिस्सा नहीं है, उसमें उनके बच्चों का डायरेक्ट हिस्सा है। मतलब दादाजी के संपत्ति में मैं आपको बता दूं, आपको डायरेक्ट हिस्सा हो जाता है, उसमें इनडायरेक्ट नहीं, डायरेक्ट आपको हिस्सेदारी हो जाती है। मतलब कि पिता के जीवित रहते हुए आप अपने पिता से हिस्सेदारी ले सकते हैं जो प्रॉपर्टी दादा से पिताजी के पास आया।
तो ये समझ लीजिए, तो उसमें तो बेदखल करने का किसी प्रकार का कोई सवाल ही नहीं उठता है, वो आप किसी भी प्रकार से ले सकते हैं। ऐसे अगर नहीं दे रहे हैं तो दूसरा ऑप्शन होता है कि कोर्ट से partitionsuit दायर करके वहां से आप लड़के ले सकते हैं, बहुत आसानी से मिल जाता है, क्योंकि होना है होना है किसी भी कीमत पर। तो वो प्रॉपर्टी पैतृक संपत्ति जो होता है किसी एक बच्चे के नाम से पिता चाह कर भी नहीं कर सकता। अगर उन्होंने वसीयत कर दिया है, बिल कर दिया है, उसके नाम से रजिस्ट्री कर दिया है, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आपको फर्क नहीं पड़ेगा, आप किसी भी हालात में उस प्रॉपर्टी को दोबारा हासिल कर सकते हैं, अपने हिस्से को ले सकते हैं, जो हिस्सा आपका होगा वो ले सकते हैं। तो अब दूसरा आता है, आपके पिताजी ने खुद कमाकर, चाहे नौकरी करते हो, बिजनेस करते हो, या किसी प्रकार से उन्होंने पैसा अर्जित किया, चाहे एक नंबर से हो, दो नंबर से हो, कैसे भी पैसा अर्जित करके उन्होंने संपत्ति को कमाया, प्रॉपर्टी बनाया अपने नाम से, खरीदा, तो उस प्रॉपर्टी में बता दो कि वो उस प्रॉपर्टी को वो किसी एक बच्चे के नाम से हो, दो बच्चे के नाम से हो, अपनी पत्नी के नाम से हो, या फिर किसी अन्य के नाम से, रिश्तेदार के नाम से हो, या फिर उनके कोई भी हो जानने वाला, किसी के नाम से वो दे सकते हैं, किसी को वसीयत कर सकते हैं, किसी को विल कर सकते हैं, किसी को गिफ्ट कर सकते हैं लिखित रूप से। उसमें आप किसी प्रकार का कोई एक्शन नहीं ले सकते। उसमें तो किसी प्रकार से partitionsuit आपका फाइल होगा ही नहीं, एक्सेप्ट होगा ही नहीं कोर्ट में, क्योंकि पिता ने खुद से खरीदा हुआ संपत्ति खुद से वो बेच दे, किसी को दे दे एक को, आपको उसमें कोई हिस्सेदारी नहीं होती है। बहुत लोग कहते हैं कि बाप के नाम से संपत्ति है, मेरा हिस्सेदारी हो गया। मैं आपको बता दूं, बाप के नाम के संपत्ति में बेटों का हिस्सेदारी नहीं होता। होता कब है? जब आपके पिताजी के नाम से संपत्ति और आपके पिताजी ने किसी को दिया नहीं, किसी के नाम किया नहीं, किसी तरह का वसीयत किसी को किया नहीं, और वो डेथ कर गए, वो मर गए, इस दुनिया में नहीं है, तब उस प्रॉपर्टी में आपकी हिस्सेदारी होती है। आपके जितने भाई बहन है और आप हैं, उसमें हिस्सेदारी होती है। लेकिन आपके पिताजी जीवित है, चाहे अरबों रुपए की संपत्ति है, करोड़ों रुपए की संपत्ति है, उनके जीते जी आप उसमें से हिस्सा नहीं मांग सकते हो। जब चाहे आपको बेदखल कर दे, जब चाहे वो प्रॉपर्टी किसी के नाम से कर दे, तो उसमें आप नहीं ले सकते हैं। वो उनका सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी है, मतलब खुद से अर्जित किया हुआ संपत्ति है। वो जब नहीं रहेंगे तो उस प्रॉपर्टी में आप लोग बंटवारा कर सकते हैं। तो बस सीधा समझ लीजिए, जब उनका प्रॉपर्टी में आपका हिस्सेदारी ही नहीं है तो उस प्रॉपर्टी के किसी को दे सकते हो, उस प्रॉपर्टी को दे सकते हैं, किसी एक बच्चे के नाम से भी दे सकते हैं, किसी एक बेटा के नाम से दे सकते हैं, बेटी के नाम से दे सकते हैं, किसी और को दे सकते हैं। तो उस प्रॉपर्टी पे आप किसी प्रकार का रोक नहीं लगा सकते हैं, ना ही लड़ के ले सकते हैं। हाँ, भले ही आपसे नाराज हो, दुखी हो, आपको बेदखल कर दिया हो ऐसे मौखिक रूप से कि नहीं मैं तुम्हें कुछ नहीं दूंगा, मैं इस बेटे को दूंगा, लेकिन किसी कारणवश उनका देहांत हो जाता है, वो बुजुर्ग होके ही नॉर्मल डेथ उनका हो जाता है, वो नहीं रहते हैं, लेकिन किसी को लिखित रूप से उन्होंने नहीं दिया तो ले सकते हैं हिस्सेदारी, लेकिन लिखित रूप से किसी को दे सकते हैं। तो आप समझ गए कि एक पैतृक संपत्ति होता है जिसे एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी कहते हैं, दूसरा होता है सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी जिसे हम खुद से अर्जित किया हुआ संपत्ति कहते हैं। तो पिताजी कौन सा प्रॉपर्टी किसी को कर सकते हैं, कौन सा प्रॉपर्टी नहीं कर सकते, ये बड़े आसानी से मैंने आपको समझाया, बहुत एकदम सिंपल सरल भाषा में समझाया, आप समझ गए होंगे। तो इस तरह का होता है। तो इस तरह के प्रॉपर्टी में किसमें दे सकते हैं, किसमें नहीं दे सकते, दोनों आपने समझा।
तो दोस्तों आपने जाना, इसके अलावा आपके भी मन में इस तरह का कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो, कुछ पूछना हो, कुछ जानना हो, संपत्ति से रिलेटेड, प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो भी जानकारी होता है, लीगल जानकारी मैं आपको देने का प्रयास करता हूँ। और आपको एक चीज़ और बता दूं कि बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हैं, नंबर मांगते हैं, बहुत सारा कांटेक्ट करने का प्रयास करते हैं, लेकिन किसी कारणवश संभव नहीं हो पाता है, इसलिए कि मैं भी काम करता हूँ, व्यस्त रहता हूँ और सबको अलग-अलग जवाब देना संभव नहीं हो पाता है। लेकिन जरूर मैं कमेंट का, सारे कमेंट को पढ़ता हूँ, सबके टॉपिक पर वीडियो बनाने का प्रयास करता हूँ। जैसे कि ये वीडियो बना दिया तो बहुत सारे लोगों की समस्या हल हो जाएगी। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर किसी पार्टिकुलर किसी को जवाब दिया जाए एक एक करके तो ऐसे बहुत टाइम भी लग जाएगा और सारे लोगों को समझ में नहीं आएगा ये बात। तो आप इस चीज़ को समझिए, आप कमेंट बॉक्स में अपनी बात रखिए, आपके टॉपिक पर वीडियो जरूर बनाया जाएगा, एक एक करके सभी के टॉपिक पर वीडियो जरूर बनते हैं। तो दोस्तों मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में बेल घंटी है उसको भी दबा लीजिए। लेकिन पुराने सब्सक्राइबर है तो इसके लिए कोटि कोटि धन्यवाद देता हूँ, आभारी हूँ आपका। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए मुद्दे के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।